हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मैं फूलचंद मौर्य अपनी यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं TVS Star City Plus bike है, जिसमें हमारी बाइक में जो है प्रॉब्लम हो रहा है, किक जो है स्लिप मार रहा है। चलिए मैं आपको किक को प्रेस करके दिखा देता हूं और इसका किस तरह से सॉल्यूशन हम करते हैं इसको भी हम दिखाएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि जब भी मैं मारता हूँ किक एकदम से फ्री जा रहा है, ठीक है, एकदम से किक जो है हमारा फ्री चला जा रहा है, इसमें ज़रा से भी लोड नहीं ले रहा है, ये एकदम से फ्री जा रहा है। उसका कारण क्या है देख सकते हैं। अभी यहाँ पे हमारा क्लच का जो है यहाँ पे जो है केबल भी है, हमने इसको एडजस्ट पूरा फुल कर दिया है, यहाँ से कोई भी यहाँ पे एडजस्टमेंट नहीं बचा है, पूरा हमने ढीला कर दिया। फिर भी एक क्लच जो है हमारा पूरा जो है देख सकते हैं कि जो हमारे यहाँ पे नीचे जा रहा है। इसका जाने का कारण एकदम से क्या है कि और बाइक जो हमारी पिकअप भी नहीं ले रही है, किक से स्टार्ट भी नहीं कर रही है। इसका कारण एक ये कि जो बाइक का हमारा जो है clutch plate हमें लगता है कि पूरा चला गया है। साथ में देखना पड़ेगा कि इसका हब सेंटर भी बचा है कि हब सेंटर भी चला गया है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे बाइक से रिलेटेड वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और दिखाते हैं किस तरह से हमको इसको प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना है। और इसको हमें क्लच प्लेट साइलेंसर का बोल्ट यहाँ पे खोलना होगा।
सबसे पहले हमें इस को रिप्लेसमेंट।
ये बोल्ट जो है खोल के, और इधर जो है दो साइलेंसर का यहाँ पे एल की बोल्ट जो दिया हुआ है पाँच नंबर का, इसको खोल के हमें दोनों को रिमूव करके और साइलेंसर को कंप्लीट हमें बाहर करना है। तो चलिए फटाक से मैं इसको बाहर कर लेता हूँ। उसके बाद मैं किक और जितना भी चैम्बर वगैरह सब कुछ मैं ओपन करता हूँ। तो चलिए तो गाइस इसे हमें साइलेंसर को कुछ इस तरह से ऐसे करके बाहर निकाल लेना है। चाहे तो हम यहीं पे छोड़ सकते हैं, इतना ही करके हम छोड़ देंगे यहाँ पे, तो हमारा ये जो है साइलेंसर जो अभी फंसेगा नहीं। उसके साथ में मैं इसका जो है ऑयल का यहाँ पे कैप और ऑयल को भी ड्रेन कर लूँगा। तो चलिए इसको सबको हमें इसको कंप्लीट खोलना है और चैम्बर को कंप्लीट हमें बाहर करना है। तो चलिए तो फ्रेंड सबसे पहले हमें इस दस नंबर का यहाँ पे तीन बोल्ट दिया हुआ है, तीनों को हमें खोलना है। तो चलिए कुछ इस तरह से हमें यहाँ पे कुछ लगा लेना है। ऐसे प्राइमरी गियर जो हमारा है, देखते हैं अगर बैठेगा तो यहाँ पे बैठा लेता हूँ इसको मैं। तो यहाँ पे हमें लगाना है, तो चलिए थोड़ा सा लगा लेता हूँ, और नहीं तो वैसे भी खुल जाएगा, ये कोई दिक्कत नहीं है। चलिए मैं इसको खोल लेता हूँ दस नंबर का। यहाँ पे जो बोल्ट है, ये बोल्ट जो है इसको हमें कंप्लीट खोलना है, क्योंकि इसको खोलने के लिए हमें ज़रूरी हो गया है, क्योंकि ये नहीं खुलेगा तो हमारा जो है क्लच प्लेट नहीं डल पाएगा, क्योंकि ये क्लच प्लेट जो है एकदम से स्लिप कर जा रहा है, हमें लगता है एकदम से जल गया है। तो चलिए मैं इसको पहले कंप्लीट खोलता हूँ। ये तीन बोल्ट निकल गया हमारा बाहर कुछ इस तरह से, ठीक है। प्लेट को कुछ इस तरह से आपको करना है, ऐसे जब हम निकालेंगे बाहर आ जाएगा। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं अभी नीचे से प्राइमरी गियर को लगा के इस तरह से इसको मैं खोल रहा हूँ। और इसको खोलने के लिए हमें आप इसका जो है उल्टी चूड़ी होता है, थ्रेड जो है इसका होता है, जिस तरह से हम बोल्ट को कसते हैं उस तरह से हमें इसको खोलना होता है। देख सकते हैं दाएं साइड जब भी हम बोल्ट को, किसी भी बोल्ट को हम मैं यहाँ पे घुमाता हूँ हाथ को, रिंच को, तो जो हमारा ये होता है टाइट हो जाता है, लेकिन ये हमारा बोल्ट जो है एकदम ईजिली तरीके से ये खुल जा रहा है। देख सकते हैं इसी साइड में हमें जो है इसको खोलना है। तो ऐसे करने के बाद में हमारा जो है बोल्ट जो है ये बाहर आ जाता है। तो ये बोल्ट का जो है थ्रेड हमारा उल्टा होता है और इसको इस तरह से हमें खोलना है। इसको खोलने के बाद में देख सकते हैं इस तरह से मैं जब वो इसको पुश करता हूँ ये बाहर आ जाता है। और इसके पीछे भी हमें एक वाइसर दिया रहता है, देख सकते हैं ये वाला वाइसर है इस, इस तरह से। तो इसमें हमें रहने देना है, बाद में अभी फिट करते समय उसका काम लगेगा। तो चलिए इसको मैं इसी में रख देता हूँ। और इसके पीछे देख सकते हैं जो है जीपीटी पिनियन जो हमारा है ये जो है, और इसके इसको खोलने के बाद में हमें कुछ इस तरह से इसको भी खोलना होता है। इसको खोलने के लिए देख सकते हैं इसके पीछे पहले देख सकते हैं ये बुश रहता है और इसके बीच में एक बॉल रहता है। इसको ध्यान देने वाली बात है, ये गिरने ना पाए बॉल, अगर ये गिर जाएगा तो क्लच नहीं काम करेगा। तो इसलिए इसको हमें अंदर इसके अंदर कर देना है बॉल को, इसी के अंदर इस बॉल को रखना ज़रूरी है ताकि ये गायब ना हो, ठीक है। चलिए इसको मैं साइड में रख देता हूँ। यहाँ पे रखने के बाद में इसको हमें चारों यहाँ पे जो बोल्ट दिया हुआ दस नंबर का, इसको हमें कंप्लीट खोलना है। तो चलिए इसको मैं खोल लेता हूँ।
तो चार यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से बोल्ट और ये प्लेट हमारा निकल चुका है। एक साइड से प्लेन होता है, एक साइड से घाट बना होता है, घाट वाला सिरा जो है बाहर रहता है और इसके पीछे बेयरिंग भी दिया हुआ रहता है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको रखता हूँ और इस जो है स्प्रिंग को भी मैं निकाल लेता हूँ। चार स्प्रिंग एक समान होता है, कोई इधर उधर नहीं इसमें होता है, ठीक है। कोई इधर जो भी चाहे आप लगा सकते हैं। उसके बाद में फिर से इस बोल्ट को हमें खोलना है। इसको खोलने के लिए चार यहाँ पे चार होल का भी यहाँ पे क्लच का जो है हाउसिंग का जो है स्टॉपर होना चाहिए। तो ये जो है स्टॉपर रहता है, तो ये चार होल का जो रहता है, तो यहाँ पे इसको हमें इस तरह से फंसाना है। ऐसे फंसाने के बाद में हमें कुछ इस तरह से, जिस तरह से हमने उसको खोला था इसी तरह से हमको इसको भी खोलना है। तो चलिए मैं इसको मैं खोलता हूँ। सीधी थ्रेड रहता है क्योंकि हार्ड बहुत ज़्यादा होता है ये। काफ़ी ज़्यादा बल लगाने के बाद में हमें जो है ये इस बोल्ट को मैं ढील कर पाया हूँ, क्योंकि इसको हमें ज़्यादा संभाल के करना होता है, नहीं तो क्या होता है कि ये ये जो हमारी गोटी होती है, ये अठारह नंबर की जो स्पेशल गोटी होती है, ये टूट भी सकती है। तो ये हमारी कीमती रहती है, इसलिए हमें टूल को भी संभाल के यूज करना होता है, क्योंकि ये जो एक भी इसके जो है जो टूट जाएगा तो जिससे क्या होगा, हमारा टूल एकदम से बर्बाद हो जाएगा। तो अभी हमारा ये खुल चुका है, देख सकते हैं इसका थ्रेड किस तरह से सीधी तौर पे इसको मैं खोल रहा हूँ। इसका नॉर्मल जिस तरह से सभी का होता है उसी तरह से इसका है। तो चलिए मैं इसको कंप्लीट बाहर निकालता हूँ और दिखाता हूँ। देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये बोल्ट रहता है और इसके पीछे जो है एक वाइसर रहता है। चलिए इस वाइसर को यहाँ पे मैं रखता हूँ और क्लच को कंप्लीट मैं बाहर निकालता हूँ। गाइस कुछ इस तरह से रहता है। ये पीछे जो है हमारा यहाँ पे हाउसिंग पे कटोरे पे देख सकते हैं बुश लगा रहता है इस तरह से। तो चलिए उसको मैं बाद में आप ये आपको दिखाता हूँ। पहले मैं इसकी स्थिति दिखा देता हूँ कि क्लच प्लेट हमारा कैसा है और हब सेंटर हमारा सेफ बचा हुआ है कि एकदम से ख़राब हो गया। चलिए इसको मैं दिखा देता हूँ। पहले देख सकते हैं गाइस कि किस तरह से एकदम से क्लच प्लेट जो हमारा है एकदम से यहाँ से ख़राब हो चुका है। बस इतना ही गनीमत कहिए कि ये जो है आप यहाँ पे हब सेंटर जो है ये नहीं ख़राब है। तो चलिए मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ और सभी को पहले क्लच प्लेट को मैं बाहर निकालता हूँ। ये क्लच प्लेट जो है एकदम से हार्ड पड़ पड़ जाता है, जिस वजह से जो है ये बाइक का जो है यहाँ पे पिकअप पे ये जो है ये और ये किक स्लिप करने की प्रॉब्लम आई है। तो चलिए इसको मैं चेंज करता हूँ और इसको निकालता हूँ पहले मैं। और ये जो हमारा प्लेट है ये अभी सेफ है, तो चलिए इसको मैं निकालता हूँ। गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये क्लच प्लेट की स्थिति किस तरह से हो चुकी है। एकदम से जो क्लच प्लेट हमारा जल के खाक हो चुका है, कुछ इस तरह से आपको दिख रहा होगा कि यहाँ से ए प्लेट का जो है यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इसका जो है बना रहता है जो ग्रुप इस तरह से इसमें बना हुआ है।
ये तो जला हुआ है, लेकिन इसका जो है एकदम से ये घीस के एकदम ख़त्म हो गया है, जिस वजह से क्लच प्लेट जो है एकदम से फ्री हो गया और बाइक घूम भी नहीं रही थी आगे, पिकअप भी नहीं बना रहा था बाइक। और साथ में जो इसका जो किक जो है पूरी तरह से फेल हो गया था और बाइक जो जो धक्का मार के स्टार्ट करना पड़ रहा था और ये किक से हो ही नहीं रहा था। जो देख सकते हैं क्लच प्लेट की किस तरह से स्थिति है। चलिए मैं थोड़ा कपड़े से इसको पोंछ देता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसी स्थिति है। देख सकते हैं एकदम से इसका जो है एल्युमिनियम प्लेट बाहर आ गया है, तो एकदम से बुरी स्थिति इसकी हो चुकी है। तो इसी वजह से बाइक में इस तरह से प्रॉब्लम आया है। तो और ये कारण क्यों क्या होता है आने का, ये जो मेन इसका होता है गलत तरीके से जो है ड्राइविंग करना, जैसे कि आपका क्लच का जो अभी ज़्यादा यूज करना, जो है गियर को नहीं कम करना और उसी में जिसे बारिश के समय में चलाना या कीचड़ वाले जगह पे चलाना, तो इसी वजह से ये जो है क्लच प्लेट जाता है। या क्लच प्लेट जो इसका केबल जो है हार्ड रहे, क्लच जो टाइट रहे, तब भी ये जो है क्लच प्लेट ये घिस सकता है। तो इसमें केबल में प्रॉब्लम था पहले। तो चलिए मैं इसको लगाता हूँ, देखता हूँ कि केबल हमारा ये जो चलता है कि नहीं चलता है, नहीं तो क्लच का जो इसका केबल भी हमें चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए इसको मैं पहले इसको रिप्लेस करता हूँ, इसको मैं बाहर रखता हूँ। तो फ्रेंड सबसे पहले हमें क्लच प्लेट को फिटिंग करने से पहले देखना होता है कि यहाँ पे जो है एक किस तरह से होता है। इसके पीछे जो यहाँ पे दो वाइसर और लॉक रहता है उसको हम नहीं निकाले हैं। जब भी आप क्लच प्लेट को खोलेंगे तो इसे हमें हाउसिंग को चेक करना होता है। ये हाउसिंग में जो खराबी ना रही, हाउसिंग हमारा सही है, यहाँ से देख सकते हैं ग्रुप वगैरह कटा नहीं है। और इसके साथ में एक बुश रहता है, कुछ इस तरह से यहाँ पे रहता है ऐसे करके, और इधर घाट बना रहता है, ये वाइसर का भी काम करता है। तो कुछ इस तरह से हमें इसे फिट करना है। तो चलिए मैं ऐसे इसको फिट करता हूँ और दिखाता हूँ। देखिए कि कितनी ईजिली तरीके से ये हमारा ये फिट हो चुका है। तो कुछ इस तरह से हमें इसको फिट करना है, ठीक है। जब भी आप क्लच प्लेट खोलेंगे तो आपका यहाँ पे इस तरह से करना है और इसको करने के बाद में कुछ इस तरह से आपका जो है ये हब सेंटर लगता है और उसके साथ में जो है प्रेशर प्लेट जो है ये लगता है और क्लच प्लेट, ये तीनों को हमें इसका सेटिंग करना है। तो चलिए किस तरह से हमें सेटिंग करना है, चलिए उसको मैं दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने न्यू क्लच प्लेट ले आया है, तीन सौ पंद्रह रुपये का ही, स्टार सिटी वाला वही लगेगा सेम, ठीक है। ओरिजिनल जो टी वी एस के जेन्युइन है, इसको आप देख सकते हैं। ये इसकी एम आर पी और पार्ट नंबर जो है सब कुछ आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ। फ्रेंड देख सकते हैं कि हमने यहाँ से पैक को फाड़ लिया है और फाड़ने के बाद में कितनी सेफ्टी के साथ यहाँ पे रखा हुआ रहता है क्लच प्लेट, ताकि ख़राब ना हो। और इसका क्लच प्लेट देख सकते हैं, चार क्लच प्लेट यहाँ पे टोटल रहता है, ठीक है। और ये देख सकते हैं इसकी स्थिति कैसी है। और पुरानी वाली जो हमारी थी उसकी स्थिति आपको मैंने पहले ही दिखा दिया है कि एकदम से घिस के किस तरह से ये वाला ग्रुप ही गायब हो गया है, ठीक है। तो चलिए इसको मैं फिट करता हूँ, दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक क्लच प्लेट कुछ इस तरह से यहाँ पे रखना है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे करके एक क्लच प्लेट यहाँ पे डालना है आपको। यहाँ पे क्लच प्लेट देने के बाद में आपको एक प्रेशर प्लेट कुछ इस तरह से देना है। आपको यहाँ पे एक प्लेन भाग मिलेगा यहाँ पे, और एक थोड़ा सा स्लोप इस तरह से एक रहता है इसका धार जो है, तो ये ऊपर से स्लोप का जो धार रहता है ये ऊपर रहता है कुछ इस तरह से ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करना है। उसके बाद में हमें क्लच प्लेट को डालना है ऐसे, एक क्लच प्लेट, फिर प्रेशर प्लेट और फिर क्लच प्लेट, इसी तरह से हमको करना है। तो देख सकते हैं एक एक करके हमें डालना है ऐसे।
एक ऊपर एक नीचे ऐसे रहेगा, इसकी सीध में हमें ऐसे बिठाते जाना है, ठीक है। देख सकते हैं प्रेशर प्लेट पहले देख सकते हैं हमारा यह हब जो है, यहाँ पे यहाँ पे एक क्लच प्लेट, फिर प्रेशर प्लेट, फिर क्लच प्लेट, फिर प्रेशर प्लेट, फिर क्लच प्लेट हमारा आ गया। यहाँ पे प्रेशर प्लेट आ गया, फिर ऊपर से हमारा यहाँ पे जो है क्लच प्लेट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। लास्ट में हमारा क्लच प्लेट रहेगा, नीचे शुरुआत में भी क्लच प्लेट और लास्ट में भी क्लच प्लेट, एक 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 करके हमें रखना है और कुछ इस तरह से हमको सेंटर पे मिलाना है। चलिए दिखाता हूँ मैं आपको। चलिए ऐसे आप जब करेंगे तो ये बैठने में थोड़ा दिक्कत करता है, तो चलिए मैं आपको घुमा के दिखाता हूँ। यहाँ पे ऐसे करेंगे तो नहीं बैठेगा, आप थोड़ा सा एक बार घुमाएंगे जब यहाँ पे, यहाँ पे क्योंकि इस पर भी एक बिंदु बना हुआ रहता है, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे बिंदु बना रहता है, इसके हमें सीट पे रखना होता है, तब ये हमारा जो है परफेक्ट टाइमिंग आता है। देख सकते हैं एक बिंदु यहाँ पे, एक बिंदु यहाँ पे, ठीक है। देख लीजिए अगर यहाँ पे नहीं बैठ रहा है तो आप घुमा के दूसरी साइड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने परफेक्ट जगह पे किया है तो हमारा ये अभी जो है इसका टाइमिंग जो है सही है। और देख सकते हैं आपका जब घुमाएंगे तो आपका यहाँ पे चिप, यहाँ पे चपक के बैठना चाहिए। अगर यहाँ पे ये जो है चपक के ना बैठे अच्छे से, यहाँ पे गैप पड़े तो समझ जाइए कि अभी सही जगह पे नहीं, घुमा के देख सकते हैं। बाकी कुछ ज़्यादा इसमें टाइमिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अभी हमारा यहाँ से हो चुका है, तो यहाँ से करने के बाद में चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से यहाँ पे फिट करना होता है। तो इसके अंदर हमें ईजिली तरीके से ऐसे डालना है, ऐसे घुमा के। जब भी हम ऐसे घुमाएंगे तो ये हमारा ईजिली तरीके से ऐसे बैठता चला जाएगा और सभी अंदर की तरफ ऐसे एकदम पूरी तरह से अंदर की तरफ ऐसे चला जाएगा। उसके बाद में हमें तो यहाँ पे बोल्ट को हमें लगाना है। बोल्ट को लगाने से पहले हमें यहाँ पे एक वाइसर देना होता है, कुछ इस तरह से वाइसर जो लगता है, ठीक है। यहाँ पे वाइसर, एक वाइसर हो गया। ऊपर से जो हमारा कुछ इस तरह से बोल्ट होता है, दोनों का बोल्ट सेम ही तरीके से होता है, चाहे कोई भी इधर उधर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसमें आपको कन्फ्यूज नहीं होना, दोनों बोल्ट एक ही समान है। आपको यहाँ पे जानना ज़रूरी है, नहीं तो बाद में आप लोग बोलेंगे भाई कि बताया नहीं हमने आपको। ये देखिए ये हो गया हमारा। इसको हमें टाइट फुल कर देना है हाउसिंग को फंसा के। तो कुछ इस तरह से हाउसिंग को फंसा के हमें इसको टाइट करना है। तो देख लीजिए हमारा ये अभी टाइट हो चुका है, अभी हमारा टाइट हो गया है। तो इसको हमने निकाल लिया है और इसको हमें देख लेना है, ये अभी हमारा आगे पीछे होना चाहिए, अगर ये फंसना नहीं चाहिए। देख सकते हैं ये हमें हमारा आगे आगे पीछे अच्छी तरीके से हो रहा है। और इसको हमें करने से पहले देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो है ये स्प्रिंग जो लगता है, चार लगा था पहले, हमें चारों स्प्रिंग को फिट करना है पारी पारी सभी को। तो चारों को हमें इस तरह से फंसा लेना है स्प्रिंग को, कुछ इस तरह से। जो हमारा प्लेट जो है, प्लेट को हमें कुछ इस तरह से ऐसे लगाना है, ठीक है। ये प्लेन सिरा है, ये अंदर रहेगा। ये जो बैरिंग जो है, बैरिंग बाहर सिरे पे लगेगा। देख सकते हैं बैरिंग हमारा गिर गया, तो इसको मैं लगा लेता हूँ इसी पे, कोई दिक्कत नहीं है, आसानी से ये बैठ जाता है। तो चलिए मैं ऐसे करके और बिठाता हूँ और फंसा के फिर दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स सब देख सकते हैं हमने फंसा दिया है और हमें सब, सब बोल्ट को टाइट करना है। अब यहाँ पे एंटी क्लोक वाइज यहाँ पे टाइट करना है।
क्योंकि कोई भी हम एक बोल्ट को टाइट करेंगे तो हमारा ये प्लेट टूट जाएगा। तो और ये भी ध्यान देना होता कि स्प्रिंग जो हमारा बाहर ना निकला रहे, प्लेट के सीध में ही रहे। तो चलिए मैं कंप्लीट इसको टाइट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड इसको हमने टाइट कर दिया है। इसके पीछे हमारा यहाँ पे जो है ये लगता है, देख सकते हैं हमारा ये, ये बुश लगता है। उसके बीच में एक बॉल लगता है जिसको हम छर्रा बोलते हैं, देख सकते हैं ये वाला छोटा। तो इस पर हमें लगाने से पहले ध्यान देना होता है कि गिरने ना पाए। अगर ये हम नहीं लगाएंगे तो हमारा जो है ये गिर जाएगा, तो फिर हमारा जो है क्लच जो है काम नहीं करेगा। इसमें आपको ध्यान देने वाली बात है, बॉल का बहुत बड़ा महत्व होता है। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे रखना है, इसको देख सकते हैं ऐसे हमने यहाँ पे ग्रीस की मदद से यहाँ पे रख दिया ताकि ये अंदर चला जाए। और इसे हमें ऐसे करके यहाँ पे लगा देना है, ठीक है, ऐसे करके। और साथ में जो है हमारा ये जब भी हमारा ये ठेसी जो होता है, ये वाला ठेसी जो है आता है, यही बॉल पे जाके टकराता है जो है, जिससे हमारा जो है क्लच काम करता है। तो ये बॉल हमारा हमेशा रहना चाहिए, इसको आपको ध्यान देना है। जब भी आप क्लच खोलें TVS की बाइक में तो यहाँ पे बॉल ज़रूर देखें। तो अभी हमारा यहाँ से हो चुका है। यहाँ से करने के बाद में हमें कुछ इस तरह से देख सकते हैं कि ये बैलेंसर को लगाना है। तो बैलेंसर को हमें कुछ इस तरह से लाना है। यहाँ पे देख सकते हैं की बना हुआ है, ये एक में अटैच है। तो की को हमें इस तरह से लेके जाना है की के जगह पे। इसको फंसाने के बाद में हमें कुछ इस तरह से जो है इसका वाइसर देना है। इसके ऊपर से हमें इस बोल्ट को लगाना है। जिस तरह से हम बोल्ट को खो, खोलते हैं उस तरह से हमें इसको टाइट करना है। उल्टी जो चूड़ी का इसका होता है इसको देख सकते हैं, जिस तरह से हमने उसको जो है खोला था उस तरह से हमको इसको टाइट करना पड़ रहा है। इसको ध्यान देना है, उल्टी थ्रेड इसका होता है, नहीं तो अगर आप बल लगा देंगे ज़्यादा तो जिससे क्या होता है कि आपका यहाँ बैलेंसर टूट भी सकता है। तो ठीक है, चलिए मैं इसको टाइट कर लेता हूँ। तो इस तरह से हमने गियर को फंसा के, इस गियर को फंसा के हमने इसको टाइट कर लिया है। और इसको टाइट करने के बाद में कुछ इस तरह से हमको साफ़ करके ऐसे प्लेट को ऐसे टाइट करना है। तो चलिए किस तरह से प्लेट को लगाना है उसको भी मैं दिखा देता हूँ। यहाँ से आपको इसको साफ़ करके ऐसे प्लेट को लगाना है, देख सकते हैं ऐसे करके। इस प्लेट प्लेट को लगाने के बाद में हमें जो है दस नंबर का यहाँ पे बोल्ट जो दिया रहता है तीन, इसको फंसा लेना है। देख सकते हैं जिस तरह से हमने इसको टाइट किया है इसी को करना है और तीनों को हमें इसे पकड़ के टाइट कर लेना है। ये फुल टाइट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसको करने में, ऐसे करके ये टाइट हो चुका है। इसको टाइट करने के बाद में तो चलिए इसको मैं चैम्बर को थोड़ा सा साफ़ सफाई कर करके और इस पर थोड़ा ग्रीस दे देता हूँ, जिससे हमारा पैकिंग जो ख़राब नहीं हुआ है, तो इससे हमारा जो है दोबारा से लीकेज ना हो। और इसको मैं चलिए फिट करता हूँ। और ध्यान देना है कि इसका जो हमारा ये, ये वाला जो है ठेसी जो है कुछ इस तरह से रहता है, इसको ध्यान देना है कि इस तरह से रहना चाहिए इसमें। तो जब भी आप खोलें इसको ज़रूर आप ध्यान दें। और ठेसी को हमें इस तरह से अंदर बैठा लेना है पहले, जब भी आप खोलें इसको, देख सकते हैं ठेसी हमारा इसी में लगा रहना चाहिए, ये गिरना नहीं चाहिए ठेसी। तो चलिए मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ और लगाता हूँ और पूरा कंप्लीट करके मैं दिखाता हूँ कि हमारा ये क्लच अभी कंप्लीट काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने सब कुछ इसका, हमने इसका असम्बल करके और इसका कंप्लीट कर लिया है। जैसा कि आपको दिख पा रहा होगा कि पूरा गाड़ी हमारा एकदम से रेडी हो चुका है, यहाँ पे कुछ भी कमी नहीं है। अभी यहाँ पे सिर्फ इंजन ऑयल डालना बाकी है। बाकी चलिए मैं किक को आपको प्रेस करके दिखा देता हूँ, बाद में मैं स्टार्ट करके भी दिखाता हूँ। देख सकते हैं, देख सकते हैं पैर को मैं जब दबाता हूँ कितना टाइट जा रहा है, अब ये दब नहीं रहा है, ये एकदम से टाइट हो गया है। बाकी जो है चलिए मैं क्लच को यहाँ से प्रेस करके दिखाता हूँ। जब भी मैं क्लच को दबाता हूँ देख सकते हैं एकदम फ्री हो जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे क्लच को लिया हूँ एकदम, और जब क्लच छोड़ता हूँ तो फिर टाइट हो गया है। तो इस तरह से आप प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैं इंजन ऑयल को डालता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड हमने इंजन ऑयल को अभी फिर इसमें डाल दिया है और चलिए मैं चाबी को ऑन करता हूँ और किक मार के मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ कि बाइक हमारी स्टार्ट होती है कि नहीं। देख सकते हैं बाइक हमारी हो जो एक ही किक में हमारा जो डायरेक्ट स्टार्ट हो चुका है और क्लच केबल जो हमारा पुराना ही है। तो चलिए मैं इंजन को बंद कर देता हूँ। क्लच केबल हमारा पुराना ही है, चल गया है, क्योंकि जो हमारा क्लच प्लेट जो है टाइट जितना घिसता जाता है ये हमारा क्लच केबल जो उतना ही टाइट होता चला जाता है, तो इसी वजह से हमारा प्रॉब्लम आया था। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए कुछ नॉलेजेबल हुआ होगा। ये वीडियो में किस तरह से हमने दिखाया है कि आपको क्लच प्लेट को रिप्लेस करना है, साथ में इसका जो कमी किस तरह से आ, आता है उसको भी आपको देखना होता है, किस तरह से इसका फिटिंग होता है पूरा पार्ट, और उसके बाद में हमने बताया आपको अच्छे से, आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ में चैनल पे पहली बार आए हैं फ्रेंड तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे बाइक से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।